किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि हम इंसानों की बड़ी अजीब आदत होती है कोई चीज ना मिले तो सब्र नहीं करते और मिल जाए तो उसकी कद्र नहीं करते नमस्ते दोस्तों मेरे नाम है आरजे कार्तिक आपके लिए एक छोटी सी कहानी और इसी विटियोज देखने आया तो परिवार की मुख्या ने हाथ जोड़ करके कहा कि बाबाजी हमारे पास में आपको देने के लिए कोई दक्षणा में जादा बड़ी चीज नहीं है तो हम चाहते हैं कि हमारी तरफ से बकरी आप स्विकार ले बाबाजी चक्कर में पड़ गए कि इस बकरी का क्या क करूँगा लेकिन परिवार का स्नेह इतना था प्यार इतना था कि बाबाजी ना नहीं कर पाया उन्होंने का ठीक है अब वो उस बकरी को साथ लेकर के उस गाउं से निकल गए यात्रा लंबी थी चलते चले जा रहे थे थोड़ी देर तो बकरी चलती रही फिर बाबाजी परिशान हो जाएगी तो उसे उठाया और अपने कंधे पर बैठा लिया बाबाजी मस्ती में चले जा रहे थे उन्हें तो आदत थी लंबी यात्राएं करने की दूर पहाडी पर तीन ठक बैठे वे थे जो उन्होंने देखा कि एक बाबाजी आ रहे हैं कंधे पर बकरी है तो मन में लड़ो फूट गए उन्होंने सोचा कि आज लंच में बकरी होगी और ये उन्होंने बढ़िया सा प्लान बना लिया कि हम बाबा को ठग लेंगे तीनोंने डिसाइड कि हम अलग-अलग जगों पर छुपेंगे और बाबाजी से बात करेंगे बाबाजी चलते चल गलवागले क्या। कैसी बात कर रहे हो आप ये बकरी है दिखने रहा है तो जो पहला ठक ता उसने का बाबाजी जो मँझे दिखा मैंने बोल दिया। आपको मानना है मानो नहीं मानना नहीं मानो ऐसा बोल करके उचल दिया और आगे जाकर कि मुश्कराने लगा बाबाजी बड़ बड़ाने लगे कि कैसे कैसे लोग इस दुनिया में थोड़ा आगे बढ़े तो दूसरा वाला चुपके बैठा था वो निकल आया उसने का बाबाजी आपको हम इतना पवित्रे मानते हैं और आप ये क्या कर रहे हैं शर्म नहीं आती आप एक मरा हुआ बच्छडा अपने कंधे पर लेकर कहा जा रहे हैं बाबाजी ने का मुर्ख हो गया दिखनी रही ये बकरी है उस व्यक्ती ने भी कहा उस ठग ने भी वही कहा कि मुझे तो जो दिखा मैंने बाबाजी बोल दिया आपको मानना है मानो नहीं मानना मत मानो ऐसा बोलकर क्यों आगे चला गया और वह भी मुस्कराने लगा बाबाजी चलते रहे तीसरा वाला छुप करके बैठा था वो भी सड़क पर निकला है उसने का बाबाजी आपको प्रणाम करता हूँ लेकिन ये क्या कर रहे हूँ मैंने पहला इंसान देखा इस दुनिया में जो गधे को अपने कंधे पर लेकर के गूम रहा है गधे को कोई कंधे पर बैठाता है क्या बाबाजी का दिमाग ठनक गया कि क्या हो रहा है पहला मिला ओ कह रहा था कि कुत्ता है दूसरा कह रहा है मरा ओ बच्छडा है तीसरा कह रहा है गधा है ये मैंने क्या बैठा लिया भूत भूत तो नहीं है पहुजी का दिमाग खराब हो गया और अनुस बकरी को उतारा और अकेली ही चल दिये मस्ती में बकरी थोड़ी सी दूर गई थी और विचारे तीनों ठगोने उसको पकड़ लिया कहानी तो खत्म हो गई लेकिन ये छोटी सी कहानी बहुत बड़ी बात सिखाती है अगर हम लोगों की बातों में उलज गए तो जहां हमें जाना है जो हमें करना है जैसे हमें करना है हम कभी नहीं कर पाएंगे क्योंकि बहुत सारे लोग आसपास के लोगों की बातों से इतना इंफ्लूएंस हो जाते हैं कि अपनी लाइफ में कुछ बड़ा अचीव नहीं कर पाते हैं, अपने गोल तक नहीं पहुँच पाते हैं, लोगों की बातों से डिमोटिवेट हो जाते हैं, अपना जो गोल है, अपनी जो मनजिले, वहां तक नहीं पहुँच पाते हैं, एक बार फिर से याद दिलाना चाह अपनी सची मेहनत के साथ और अपनों के प्यार के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा